नमस्कार, मैं हूं आनंद कुमार। स्वागत है आप सभी लोगों का competition Community में। Competition Community का खास CGPSC और व्यापम के पैटर्न पर आधारित मोबाइल कोर्स लॉन्च हो चुका है। इस मोबाइल कोर्स के माध्यम से आप देश के किसी भी कोने में बैठकर कहीं से भी CGPSC या फिर व्यापम की तैयारी बहुत आसानी से कर सकते हैं। इस मोबाइल कोर्स की खास बात यह है कि इस मोबाइल कोर्स में आपको मिलेंगे CGPSC और व्यापम के पैटर्न पर आधारित 200 से अधिक वीडियो लेक्चर्स। इसके साथ ही यहाँ आपको मिल रहा है online study मटेरियल, वो भी 3000 से अधिक विशाल प्रश्नों के संग्रह के साथ। नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का competition Community में। Competition Community का ये खास इनिशिएटिव मोबाइल कोर्स, जिससे कि आप लोगों को पता है कि आप लोग घर बैठे या फिर कहीं से भी CGPSC या फिर व्यापम की तैयारी बहुत आसानी से कर सकते हैं। और इस मोबाइल कोर्स के माध्यम से यहाँ मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ छत्तीसगढ़ में पिछले एक साल में जितने भी समसामयिक घटनाक्रम हुए हैं वो सारे आपको मेरे वीडियोस में मिल रहे हैं। जैसा कि आप लोग को पता है कि मैंने पहले भी वीडियो में भी बताया था कि छत्तीसगढ़ में जितने भी एक साल के घटनाक्रम हुए हैं समसामयिक से संबंधित, उसके टोटल सात अध्याय आपको मिलेंगे, जिसके चार अध्याय हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। आज का जो पांचवा अध्याय होगा वो बहुत इंपॉर्टेंट होगा। इस पांचवें अध्याय में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा जो पिछले एक साल में यानी कि वर्ष 2019 में जितने भी नई स्कीम्स या फिर कैंपेन यानी कि अभियान को शुरू किया गया है वो सारे आज हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। इस वीडियो में आज लगभग आपको टोटल 20 योजनाएं या फिर अभियान मिलने वाले हैं और यहाँ से पक्का है कि एक या दो प्रश्न आपसे पूछे ही जाएंगे। ठीक है, अगर पिछले वीडियो में हमने क्या डिस्कस किया, किया था उसको थोड़ा सा समराइज कर लेते हैं। पिछले वीडियो में बजट 2019 और 20 के कुछ प्रमुख आंकड़ों को हम लोग यहाँ पर डिस्कस किए थे, जहां से प्रारंभिक परीक्षा में प्रश्न पूछे जाने की सबसे अधिक संभावना बनती है। इसके अलावा पिछले वीडियो में यानी कि बजट 2019-20 वाले में जितने भी योजनाओं को हम लोग वहां पर डिस्कस किए थे उन योजनाओं को थोड़ा सा आज यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। और कुछ योजनाएं ऐसे भी हैं जो 2018, 2017 या पहले शुरू की गई थी जो कि अभी भी इफेक्टिव है और बजट में उसमें किस प्रकार से प्रावधान रखा गया था वो बजट वाले वीडियो में हमने डिस्कस कर लिया था। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में जो 2019 में जितने भी योजनाएं शुरू की गई या फिर जितने भी इंपॉर्टेंट अभियान शुरू की गए, शुरू किया गया, उन सभी को आज यहाँ पर हम देखने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज का हम अपना ये वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर ये समझ लीजिए कि आपको यहाँ पर जो शुरू के छह योजनाएं दिख रही हैं, एक से लेकर छह तक, इन योजनाओं को शुरू किया गया बजट 2019 और 20 के बजट भाषण में, यानी कि इसका अनाउंसमेंट किया गया। ये छह योजनाएं, ठीक है, इसमें से सबसे पहला योजना क्या है? सुराजी गांव योजना। सुराजी गांव योजना के तहत में चार प्रोग्राम जो हैं छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा चलाए जा रहे हैं। वो चार प्रोग्राम कौन-कौन सा है? आपका सबसे पहला आ जाता है नरवा, उसके बाद आ जाता है गरवा, या गरवा भी इसको कह सकते हो, इसके बाद आ जाता है घुरवा और इसके बाद आ जाता है बाड़ी। ये पूरे साल भर न्यूज में रहे और छत्तीसगढ़ की अगर सबसे महत्वाकांक्षी योजना 2019 की देखें तो आपका सुराजी गांव योजना के तहत में ये चार कार्यक्रम ही नजर आते हैं। नरवा के तहत में आपको नरवा का मतलब क्या है वो पता होना चाहिए, गरवा का मतलब क्या है वो पता होना चाहिए, घुरवा और बाड़ी का मतलब भी पता होना चाहिए। नरवा के तहत में छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा जो सूखे नाले या फिर छोटी नदियां हैं उनको पुनर्जीवित करने का लक्ष्य रखा गया है। ऐसे हजार नदियों और नालों को पुनर्जीवित करने का लक्ष्य इस योजना के तहत में छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा रखा गया है। प्रत्येक गांव में तीन एकड़ भूमि पर गौठान बनाया जाएगा गरवा के तहत में, और बहुत सारे बनाए भी जा रहे हैं। पूरा छत्तीसगढ़ में टारगेट रखा गया है कि इक्कीस हजार गांवों में जो है गरवा के तहत में गौठान बनाए जाएंगे। इसके अलावा घुरवा का मतलब भी पता होना चाहिए आप लोगों को। घुरवा का मतलब होता है यहाँ पर कंपोस्ट खाद बनाना, यानी कि अगर कंपोस्ट खाद बनाना घुरवा के तहत में यहाँ पर रखा गया है। इसके अलावा अगर यहाँ पर हम बाड़ी की बात करें तो आप लोग गांव में देखते होंगे कि अगर कोई घर है तो घर के आसपास में छोटा सा बाड़ी लगाकर वहाँ पर सब्जियां उगाई जाती हैं। तो इस तरह से बाड़ी के अंतर्गत में भी इसका मतलब होना पता होना चाहिए। तो सबसे इंपॉर्टेंट पहला जो योजना था सुराजी गांव योजना, और इस सुराजी गांव योजना के तहत में जो ये चार कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं, इन चार कार्यक्रम के बारे में आप लोगों को यहाँ पर पता होना चाहिए। ठीक है, दूसरा इसके बाद महत्वपूर्ण योजना आ जाता है। तो सबसे पहला क्वेश्चन यही है कि इस योजना की घोषणा कब की गई। तो इस योजना का घोषणा भी आपका बजट 2019 और 20 में किया गया। ठीक है, ये योजना है क्या? मिनी माता अमृत नल जल योजना के तहत में बीपीएल परिवारों को मुफ्त में पानी का कनेक्शन देने के लिए इस योजना को शुरू किया गया है। और इस योजना के तहत में जो बजट का प्रावधान रखा गया है वो है आपका 10 करोड़ रुपए। ठीक है, और इस योजना के तहत में पाँच लाख तीस हजार बीपीएल परिवारों को आने वाले दो साल में मुफ्त में पानी का कनेक्शन दिया जाएगा। ठीक है, और एक पॉइंट और यहाँ पर इंपॉर्टेंट ध्यान रख लीजिएगा, घोषणा तो हुआ बजट 2019-20 में, इसकी शुरुआत हुई 13 अगस्त 2019 को। कहाँ से शुरू हुआ? ये आपका शुरू हुआ ग्राम समोदा। ये ग्राम समोदा कहाँ है? दुर्ग जिले में है। तो इस तरह से मिनी माता अमृत नल जल योजना के बारे में आप लोग ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। इसके बाद जो तीसरा इंपॉर्टेंट स्कीम है राजीव गांधी सर्वजल योजना। जैसे कि मैंने बताया ना कि शुरू के जो यहाँ पर छह स्कीम है, ये छह स्कीम की जो घोषणा है बजट 2019 और 20 में किया गया। तो आपका जो राजीव गांधी सर्वजल योजना है इसकी घोषणा भी कब की गई? बजट 2019 और 20 में। क्या है ये योजना? ये योजना है जो दुर्ग जिले में विभागीय वाटर फिल्टर है उसके माध्यम से लोगों को पैकेज वाला पानी उपलब्ध करवाना।
यानी कि पैकेजिंग वाटर उपलब्ध करवाना है। खास यहाँ पर ध्यान रखिएगा, इस योजना के माध्यम से जो दुर्ग का विभागीय वाटर फिल्टर है उसके माध्यम से पैकेजिंग वाटर अवेलेबल करवाना, और इसके लिए बजट में प्रावधान कितने का रखा गया है, इसके लिए जो आपका बजट में प्रावधान रखा गया है वो है 2 करोड़ रुपए का। ठीक है, तो याद रखिएगा राजीव गांधी सर्वजल योजना। इसके बाद आ जाता है मुख्यमंत्री चलित संयंत्र योजना, ये हमारा चौथा योजना है। तो क्या है मुख्यमंत्री चलित संयंत्र योजना, इसको भी समझ लीजिए। ये खास 3 संभाग के लिए इस योजना को शुरू किया गया है। सबसे पहला है आपका रायपुर, दूसरा बिलासपुर और तीसरा संभाग आ जाएगा आपका बस्तर। इन तीन संभागों में जहां भी आप देख लो मेला का आयोजन किया जाता है या किसी महोत्सव का आयोजन किया जाता है, तो ऐसे जगह पे पानी की सुविधा यानी कि पानी मुहैया करवाने के लिए मुख्यमंत्री चलित संयंत्र योजना को शुरू किया गया है और बजट में इसका प्रावधान रखा गया कितने का, 5 करोड़ रुपए का। ठीक है, और घोषणा कब हुआ, बजट 2019-20 में, तो ये भी याद रखिएगा, हो गया मुख्यमंत्री चलित संयंत्र योजना। इसके बाद नेक्स्ट स्कीम आ जाता है सुपबेड़ा जल प्रदाय योजना। सुपबेड़ा स्थित है आपका गरियाबंद जिले में, और आप लोगों को पता है कि ये न्यूज़ बहुत वायरल भी हुआ था कि सुपबेड़ा में गंदे पानी पीने की वजह से वहाँ बहुत लोगों को बीमारियाँ हुई, किडनी की भी समस्या हुई। तो इसके लिए सरकार ने बजट 2019 और 20 में ही सुपबेड़ा जल प्रदाय नाम से एक योजना शुरू किया गया था ताकि वहाँ के लोगों को जो है साफ सुथरा पानी मुहैया हो सके, और इसके लिए जो है बजट में प्रावधान रखा गया सुपबेड़ा जल प्रदाय योजना के तहत में 2 करोड़ रुपए का। ठीक है, शुरुआत कब किया गया इस योजना को, इस बात को ध्यान रखिएगा। इस योजना को शुरुआत कब किया गया, आ, 2019 और बीस, बीस के बजट भाषण में। ठीक है, इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट का स्कीम आ जाता है कौन सा, जवाहर सेतु योजना। इस योजना की घोषणा कब की गई, जैसा कि मैंने बताया बजट 2019 और 20 में। तो क्या है ये जवाहर सेतु यो-, सेतु योजना? तो छत्तीसगढ़ में जितने भी नदी और नाले हैं और जिन नदी और नालों पर पुल का निर्माण नहीं किया गया है, तो इस योजना के तहत में पूरे प्रदेश में 102 पुलों के निर्माण हेतु इस योजना को शुरू किया गया है, जवाहर सेतु योजना। और इसके लिए जो बजट में प्रावधान रखा गया है वो 100 करोड़ रुपए का रखा गया है। ठीक है, तो याद रखिएगा कौन सा स्कीम, जवाहर सेतु योजना। तो ये मैंने जो यहाँ पर 6 स्कीम बताए, इन 6 योजना को यानी कि इन 6 स्कीम को शुरू किया गया आपका बजट 2019 और 20 में। इसके बाद जो इंपॉर्टेंट स्कीम आ जाता है हमारा है मुख्यमंत्री सौर शक्ति योजना। इस स्कीम को हम लोग मोर छत मोर बिजली योजना के नाम से भी जानते हैं। इस योजना को शुरू किया गया मई 2019 में। इस योजना को कौन सी योजना के तहत में शुरू किया गया या कौन से मिशन के तहत में शुरू किया गया, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। इसको शुरू किया गया है जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू नेशनल सोलर मिशन के तहत। ठीक है, इस योजना के तहत में लक्ष्य क्या है? इस योजना के तहत में लक्ष्य है छत्तीसगढ़ में 2022 तक 600 मेगावाट का सोलर संयंत्र लगाना। इसके अलावा इस वित्त वर्ष के लिए भी लक्ष्य है इस योजना के तहत में 50 मेगावाट का सौर संयंत्र लगाना। अब ये सौर संयंत्र किसी भी तरीके से हो सकता है, या तो हो सकता है कि जो ऑफिस के बिल्डिंग्स हैं या फिर जो इंडस्ट्री के पार्क्स हैं वहां पर सोलर प्लांट लगाया जाए। तो इसी के लिए 2019 और 20 में 50 मेगावाट सोलर प्लांट लगाए जाने का लक्ष्य रखा गया है। कौन से स्कीम के तहत में? मोर छत मोर बिजली योजना के तहत में। और पहले चरण में जो है यानी कि वर्ष 2019 और 20 के लिए 300 सरकारी भवनों का चयन भी किया गया है जहां पर जो है सोलर प्लांट लगाया जाएगा उन सरकारी भवनों पर। तो इस तरह से मोर छत मोर बिजली योजना के बारे में यहाँ पर इतने कंटेंट आप लोग ध्यान में रखिएगा। ठीक, इसके बाद बढ़ते हैं अगले स्कीम की तरफ। तो इसके बाद जितने भी पांच स्कीम मैं बताने वाला हूं, ये पांचों स्कीम की शुरुआत एक ही दिन हुआ है और ये डेट है आपका 2 अक्टूबर 2019। पांच स्कीम का नाम मैं एक एक करके बता रहा हूं, यहां से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि मुझे लगता है कि यहां से एक न एक क्वेश्चन आपसे पूछा ही जाएगा। पहला है मुख्यमंत्री वार्ड कार्यालय योजना, मुख्यमंत्री हाट बाजार क्लिनिक योजना, यूनिवर्सल पीडीएस सिस्टम, मुख्यमंत्री सुपोषण अभियान और मुख्यमंत्री शहरी स्लम स्वास्थ्य योजना। ठीक है, इन पांच योजना को बहुत ध्यान से सुनिएगा, एक एक करके मैं बताऊंगा। सबसे पहले हम लोग देखते हैं मुख्यमंत्री वार्ड कार्यालय योजना। तो शहरी यानी कि नगरीय निकायों में जितने भी वार्ड आते हैं उस वार्ड में एक वार्ड कार्यालय होगा इस योजना के अंदर में, और उस वार्ड कार्यालय में अगर किसी भी प्रकार की आपका उस वार्ड से संबंधित समस्या है तो वो सारी समस्याओं को सुलझाया जाएगा इस वार्ड कार्यालय में। तो छत्तीसगढ़ के पूरे नगरीय निकाय में जितने भी वार्ड आते हैं उन सारे वार्ड में एक कार्यालय स्थापित किया जाएगा इस योजना के तहत में। डेट याद रखिएगा, इस योजना को कब शुरू किया गया? 2 अक्टूबर 2019 को। ठीक है, कौन से मंत्रालय की तरफ? तो नगरीय प्रशासन मंत्रालय की तरफ से इस योजना को शुरू किया गया है। इसके बाद आ जाता है कौन सा? मुख्यमंत्री हाट बाजार क्लिनिक योजना। अब देखिए, इस योजना को शुरू किया गया था 2015 में। किस लिए शुरू किया गया था? इसको इसलिए शुरू किया गया था कि जो दूर दराज वाले एरिया हैं, जैसे वनांचल वाले एरिया हैं छत्तीसगढ़ में, उन एरिया में जो वहां पर बाजार लगता है, जैसे कि हाट का मतलब होता है बाजार, और उस एरिया में जो बाजार लगता है तो उस बाजार में स्वास्थ्य की मुहैया भी सरकार की तरफ से करवाया जाए ताकि वहां पर लोगों को स्वास्थ्य सुविधा भी मिल सके। तो 2015 में जब इस, इस स्कीम को शुरू किया गया था तो ये सिर्फ पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर शुरू किया गया था।
ठीक है, लेकिन 2 अक्टूबर 2019 से मुख्यमंत्री हाट बाजार क्लिनिक योजना जो है पूरे प्रदेश में लागू किया गया है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट हो सकता है और हाट बाजार क्लिनिक योजना का मतलब आप लोगों को समझ में आ गया। ठीक, इसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट स्कीम की तरफ। तो नेक्स्ट स्कीम हमारा क्या है, यूनिवर्सल पीडीएस सिस्टम, यानी कि सार्वभौमिक खाद्य प्रणाली योजना। इस योजना का दावा किया जा रहा है कि जिसने कि पूरे देश में पहला एक ऐसा राज्य है जिसने सार्वभौमिक खाद्य प्रणाली योजना को शुरू किया है। इसके अंतर्गत में प्रदेश के सभी नागरिकों को जो है इस, इस योजना के तहत में प्रदेश के सभी नागरिकों को जो है खाद्य सस्ते दामों पर अनाज दिया जाएगा। पहले क्या था कि पहले गरीबी रेखा से नीचे यापन करने वाले लोगों को सरकार द्वारा सभी लोगों को सस्ता राशन दिया जाएगा और इसके लिए लगभग अंठावन लाख चौवन हजार लोगों का जो है राशन कार्ड तैयार किया गया है, जिसके माध्यम से जो है जिन लोगों को जो है इस योजना के तहत में लाभ मिलेगा। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट स्कीम आ जाता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है, मुख्यमंत्री सुपोषण अभियान। प्रदेश में जितने भी महिलाएं जो एनीमिया से ग्रसित हैं या फिर जो बच्चे कुपोषण से ग्रसित हैं, उन समस्याओं को खत्म करने के लिए प्रदेश सरकार द्वारा 2 अक्टूबर 2019 से पूरे छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्री सुपोषण अभियान चलाया गया है, जो कि आने वाले 2 वर्ष तक चलेगा। और इस अभियान के तहत में जो पूरे 2 वर्ष तक चलेगा। और एक बात यहाँ पर और ध्यान रखिएगा कि सुपोषण अभियान की शुरुआत कहाँ से किया गया, तो सुपोषण अभियान का शुरुआत किया गया 17 अगस्त 2019 से, कहाँ से, दंतेवाड़ा से। ठीक है, तो याद रखिएगा सुपोषण अभियान क्यों चलाया गया, किस लिए चलाया गया और किन क्षेत्रों में। तो याद रखिएगा सुपोषण अभियान कब से शुरू किया गया, इसकी शुरुआत कहाँ से हुई, पूरे प्रदेश में कब लागू हुआ और आने वाले कितने सालों तक चलेगा, 2 साल तक के लिए इस अभियान को शुरू किया गया, इस बात को ध्यान रखिएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट हमारा टॉपिक आ जाता है मुख्यमंत्री शहरी स्लम स्वास्थ्य योजना। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है, मुख्यमंत्री शहरी स्लम स्वास्थ्य योजना। तो इस योजना को पूरे प्रदेश भर में कब लागू किया गया, 2 अक्टूबर 2019 को। डेट इंपॉर्टेंट है, डेट ध्यान में रखिएगा। इस योजना की खास बात क्या है, मुख्यमंत्री शहरी स्लम स्वास्थ्य योजना। इस योजना के तहत में प्रदेश के पूरे नगरीय इलाकों में जहां पर बहुत सारे, याद है आपको, जैसे आप लोगों को पता है कि बहुत सारे लोग स्लम एरिया में रहते हैं, तो उस स्लम एरिया में भी बेहतर स्वास्थ्य की सुविधा हो, तो इसीलिए चलित गाड़ी के मदद से उस स्लम एरिया में जाकर वहां पर स्वास्थ्य की बेहतर सुविधा मुहैया करवाया जा सके, इसीलिए मुख्यमंत्री शहरी स्लम स्वास्थ्य योजना को शुरू किया गया है। कब से, 2 अक्टूबर 2019 से। तो इस तरह से 2 अक्टूबर 2019 को गांधी जी के 150वीं जयंती के अवसर पर प्रदेश सरकार द्वारा टोटल पाँच स्कीम की शुरुआत की गई। वो पाँचों स्कीम मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन किया, ध्यान में रखिएगा। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि 2 अक्टूबर 2019 को इनमें से कौन सी योजना को प्रदेश सरकार द्वारा शुरू किया गया या नहीं किया गया। पाँचों के ऑप्शन दे देते हैं या कुछ ऑप्शन मिक्स करके दे देते हैं, तो यहाँ पर आप कंफ्यूज मत होइएगा। ये भी योजना ध्यान में रखिएगा कि पाँच कौन-कौन सी योजना को 2 अक्टूबर को शुरू किया गया। एक बार फिर से रिपीट कर दे रहा हूं, मुख्यमंत्री वार्ड कार्यालय योजना, मुख्यमंत्री हाट बाजार क्लिनिक योजना, यूनिवर्सल पीडीएस सिस्टम, मुख्यमंत्री सुपोषण अभियान और मुख्यमंत्री शहरी स्लम स्वास्थ्य योजना। इसके बाद दो और इंपॉर्टेंट स्कीम है बहुत, जिसमें से पहला है डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना। इस योजना को नवंबर में छत्तीसगढ़ कैबिनेट के द्वारा फैसला लिया गया कि छत्तीसगढ़ में जो पाँच स्वास्थ्य से संबंधित योजनाएँ चलाई जा रही हैं, उन पाँच योजनाओं को मर्ज करके डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना की शुरुआत की जाएगी। ज़्यादा डिटेल इस स्कीम से रिलेटेड अभी आया नहीं है, सरकार के द्वारा में फैसला लिया गया है। मैं आप लोगों को ये बताऊँगा कि कौन-कौन से पाँच स्कीम को मर्ज किया गया है इस स्कीम में, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चंस बन सकता है। या तो जिन पाँच स्कीम को मर्ज किया गया है उसके बारे में आपको ऑप्शन में देकर वहाँ से कंफ्यूज कर सकता है, या फिर कितने स्कीम्स को मर्ज किया गया है डायरेक्ट पूछा जा सकता है। तो याद रखिएगा डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य, स्वास्थ्य सहायता योजना के बारे में। अब यहाँ पर समझिए कि कौन-कौन सी स्कीम को इसमें मर्ज किया गया है। तो जो दो सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है उनको मर्ज किया गया है और तीन स्कीम को जो राज्य सरकार द्वारा चलाई जा रही है उनको मर्ज किया गया है इस योजना में। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं कि राष्ट्रीय जो स्कीम है जो केंद्र सरकार द्वारा चलाई जा रही है वो कौन-कौन सी दो योजना है। तो सबसे पहला प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। तो सबसे पहला है प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, जिसको कि हम लोग आयुष्मान भारत योजना के नाम से भी जानते हैं और जिसका दावा किया जा रहा है कि ये पूरी दुनिया का सबसे बड़ा हेल्थ स्कीम है। ठीक है, इसके बाद दूसरा स्कीम है राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम, जिसको हम लोग चिरायु के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, तो इन दो स्कीम को मर्ज कर दिया गया है किसमें, डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना। अब राज्य सरकार द्वारा जो तीन स्कीमें चलाई जा रही थी जिनको इसमें मर्ज किया गया है, वो तीन स्कीम किस प्रकार से हैं वो भी सुन लीजिए, लिख लीजिए। सबसे पहला है मुख्यमंत्री स्वास्थ्य बीमा योजना। ठीक है, मुख्यमंत्री स्वास्थ्य बीमा योजना। इसके बाद नेक्स्ट कौन सा है, इसके बाद है मुख्यमंत्री बाल हृदय सुरक्षा योजना। लिख लीजिए मुख्यमंत्री बाल हृदय सुरक्षा योजना। और तीसरा है मुख्यमंत्री बाल श्रवण योजना। तो इस तरह से पाँच योजनाओं को मर्ज करके क्या बनाया गया है, डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना। ठीक है, क्वेश्चन यहीं से पूछा जाएगा कि किन योजनाओं को मर्ज किया गया, तो ये पाँच योजनाओं को मर्ज किया गया, उसके बारे में ध्यान रखिएगा। और इसके बाद नेक्स्ट स्कीम आ जाता है मुख्यमंत्री विशेष स्वास्थ्य सहायता योजना। इन दोनों योजनाओं को, इन दोनों योजनाओं का जो अनाउंसमेंट है एक ही दिन किया गया था नवंबर 2019 में।
और दोनों के बारे में ज़्यादा डिटेल अभी नहीं है, नहीं आया है, तो जितना आया है उतना ध्यान रखिएगा। मुख्यमंत्री विशेष स्वास्थ्य सहायता योजना, छत्तीसगढ़ सरकार में एक योजना चलाई जा रही थी, उसी योजना का विस्तार किया गया है मुख्यमंत्री विशेष स्वास्थ्य सहायता योजना के तौर पर। वो योजना कौन सी थी जो चलाई जा रही थी? तो योजना था मुख्यमंत्री संजीवनी सहायता कोष। मुख्यमंत्री संजीवनी सहायता कोष वर्ष 2001 में छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा एक अधिनियम के तहत लागू किया गया था, जिसमें अगर किसी परिवार के किसी सदस्य को कोई गंभीर बीमारी हो जाती है तो वैसे में आप मुख्यमंत्री से जो है अनुरोध कर सकते हैं इलाज पर खर्चे के लिए। तो इसमें टोटल खतरनाक बीमारियों के 30 कैटेगरी बनाए गए थे कि अगर आपके परिवार के किसी सदस्य को उस 30 बीमारी में से कोई बीमारी है तो आप मुख्यमंत्री संजीवनी सहायता कोष से मुख्यमंत्री से वहां पर अनुरोध कर सकते हैं सहायता के लिए। और अधिकतम राशि जो है शुरुआती दौर में तो 1.5 लाख रुपए था, लेकिन बाद में इसको बढ़ाकर 5 लाख रुपए तक कर दिया गया था। लेकिन अब जब इसका विस्तार किया गया है मुख्यमंत्री विशेष स्वास्थ्य सहायता योजना के तर्ज पर, तो अब 20 लाख रुपए तक आप यहां पर मुख्यमंत्री से अनुरोध कर सकते हैं उस बीमारी के इलाज के लिए। और ऐसा दावा किया जा रहा है कि पूरे भारत में 20 लाख रुपए तक का हेल्थ केयर देने वाला अभी तक का कोई स्कीम नहीं है। राष्ट्रीय स्तर पर भी इस स्कीम की बहुत चर्चा हो रही थी, तो इसीलिए आप लोग इन दोनों स्कीम को बहुत ध्यान से पढ़िएगा। ठीक, इसके बाद नेक्स्ट स्कीम आ जाता है हमारा पौनी पसारी योजना। ठीक, पौनी पसारी योजना को भी शुरू किया गया था इसी साल, कब? जुलाई 2019 में। अब देखिए पौनी पसारी योजना है क्या? तो छत्तीसगढ़ में जितने भी नगरीय निकाय हैं और उस नगरीय निकाय में जितने भी बाजारों का आयोजन किया जाता है, जैसे एक जगह पे बहुत सारे हाट बाजार होते हैं तो वहाँ हाट बाजार लगता है, तो उस हाट बाजार में चबूतरा और शेड का निर्माण किया जाए, खास उन लोगों के लिए जो कुम्हार होते हैं या फिर जो लकड़ी के सामान बनाते हैं या हस्तशिल्प बनाते हैं, उन लोगों के लिए शेड और चबूतरा बनाया जाएगा। और इससे लगभग 12,000 लोगों को रोजगार प्राप्त हो सकेगा, ऐसा सरकार का दावा है पौनी पसारी योजना के तहत में। और पान पौनी पसारी योजना के तहत में जो शेड और चबूतरा बनाया जाएगा, उस शेड और चबूतरे में 50% जो शेड और चबूतरा होगा वो आरक्षित होगा महिलाओं के लिए <coughs> महिलाओं के लिए। और इसके लिए जो टोटल लगभग खर्च होंगे वो 70 करोड़ रुपए के आसपास होंगे। ठीक है, तो ये हो गया 15वां पौनी पसारी योजना। ठीक है, तो जितने भी मैंने यहाँ पर 15 स्कीम्स बताए, ये 2019 में प्रदेश सरकार द्वारा शुरू की गई सबसे तो ये पंद्रहों स्कीम प्रदेश सरकार द्वारा वर्ष 2019 में शुरू की गई है। एक बार फिर से इन सारे स्कीम्स का आप लोग मतलब समझ लीजिएगा, शुरू कब से किया गया। अगर किसी स्कीम्स में बजट आप लोगों के सामने विजिबल है या फिर मैंने बताया है, उस बजट को लिख लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है यहाँ से आपके प्रश्न बनेंगे ही। इसके अलावा कुछ कैंपेन के बारे में आप लोगों को यहाँ पर बता देता हूँ कि कुछ दो चार कैंपेन भी हैं जो इस साल शुरू किया गया है, तो उस कैंपेन के बारे में हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। चलिए इस कैंपेन में देख लीजिए कौन-कौन से कैंपेन है। तो चार कैंपेन यहाँ पर जो है 2019 के छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा चलाया गया, सबसे इंपॉर्टेंट है। पहला आपका आ जाता है ऑपरेशन मुस्कान। ऑपरेशन मुस्कान जो है छत्तीसगढ़ पुलिस द्वारा चलाई जा रहा, चलाया जा रहा है एक अभियान है, जिसमें जो गुमशुदा बच्चे हैं उनकी तलाशी के लिए इस अभियान को शुरू किया गया है। और एक हाल ही में डेटा आया था कि अब तक लगभग पूरे प्रदेश में 1522 गुमशुदा बच्चों का तलाश किया जा, जा चुका है। और ये ना सिर्फ छत्तीसगढ़ में तलाश किया जा रहा है, बल्कि आसपास पड़ोस के राज्यों से भी जो गुमशुदा बच्चे हैं उनकी तलाश की जा रही है। तो याद रखिएगा, ऑपरेशन मुस्कान किसके द्वारा चलाया जा रहा है, छत्तीसगढ़ पुलिस द्वारा चलाया जा रहा है, और किस उद्देश्य के साथ में चलाया जा रहा है ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। इसके बाद एक इंपॉर्टेंट कैंपेन है नवजीवन अभियान। ये अभियान आपका खासकर महासमुंद में चलाया जा रहा है। महासमुंद में किस लिए चलाया जा रहा है? 2015 का एक डेटा रिलीज हुआ था आपका मई या जून के महीने में इसी साल। उस डेटा के अनुसार ये कहा गया था कि छत्तीसगढ़ में महासमुंद में सबसे ज़्यादा सुसाइड होते हैं। तो सुसाइड के प्रति वहाँ पर जो बहुत सारे युवा ऐसे हैं जो मानसिक रूप से पीड़ित हैं, उन युवाओं को जागरूक करने के लिए नवजीवन अभियान महासमुंद जिला प्रशासन की तरफ से चलाया गया था, जो कि काफ़ी न्यूज़ में भी रहा था। तो इस अभियान के बारे में भी याद रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट आ जाता है सुपोषित जननी विकसित धरनी। इस कैंपेन को शुरू किया गया था अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर 8 मार्च 2019 को। चला कब तक? 22 मार्च 2019 तक। क्या था सुपोषित जननी विकसित धरनी? तो ये कैंपेन था जो कि आपका प्रधानमंत्री मातृ वंदना, मातृ वंदना योजना के प्रति महिलाओं को जागरूक करना। फिर से रिपीट कर रहा हूं, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के प्रति महिलाओं को जागरूक करने के लिए इस जो कैंपेन को शुरू किया गया था। अब क्या है ये प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, इसको भी सुन लो, सुन लो। तो ये जो मातृ वंदना योजना है केंद्र सरकार द्वारा 2018 में ही शुरू किया गया था। किस उद्देश्य के साथ में शुरू किया गया था? जो गर्भवती महिलाएं होती हैं उनको प्रॉपर खाना मिल सके, यानी कि पौष्टिक आहार मिल सके, इसलिए प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना को 2018 में शुरू किया गया था, जिसके तहत में गर्भवती महिलाओं को 3 किस्तों में 5000 रुपये प्रदान किया जा रहा था ताकि उन्हें पौष्टिक खाना मिल सके। तो इसी उद्देश्य के साथ में जो है इस अभियान को शुरू किया गया सुपोषित जननी विकसित धरनी, ताकि छत्तीसगढ़ के महिलाओं को, माताओं को पता हो सके इस योजना के बारे में। इसके बाद एक इंपॉर्टेंट कैंपेन आ जाता है येलो लाइन कैंपेन।
ये कैंपेन क्या है? ये कैंपेन खासकर चलाया गया था तंबाकू निषेध के लिए, यानी कि जो युवाएं, जो युवा जो हैं वो तंबाकू से ग्रसित हैं, तो खासकर कॉलेजेस के बाहर में, स्कूल्स के बाहर में इस कैंपेन को शुरू किया गया था, येलो लाइन कैंपेन, ताकि उनको तंबाकू के खिलाफ इस अभियान को शुरू किया गया था और वहाँ पर युवाओं को जागरूक करने के लिए शुरू किया गया था। तो इस तरह से इस चार कैंपेन जो इस साल के इंपॉर्टेंट कैंपेन है, इसके बारे में भी आप लोग यहाँ पर ध्यान में रखिएगा। तो ये था हमारा आज का मोबाइल कोर्स का पांचवा वीडियो, यानी कि छत्तीसगढ़ समसामयिक गतिविधियां की जो हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं उसका पांच वीडियो कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद आपका बच जाता है दो पार्ट, जिसके नेक्स्ट पार्ट में हम लोग यानी कि छठवें पार्ट में डिस्कस करेंगे छत्तीसगढ़ सरकार को या फिर छत्तीसगढ़ के लोगों को जो राष्ट्रीय स्तर पे अवार्ड मिले हैं, वहां से हर साल क्वेश्चंस आते हैं। तो उस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि 2019 में जो है छत्तीसगढ़ सरकार को किस तरह से राष्ट्रीय स्तर पर अवार्ड मिले हैं, वहाँ हम लोग सारा डिस्कस करेंगे। उसके बाद एक पार्ट आपका जो एक्स्ट्रा बच जाता है उसमें हम लोग बहुत सारे पार्ट कवर करेंगे। लास्ट वाला जो सातवां वीडियो भी होगा वो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। उसमें हम लोग देखेंगे कि छत्तीसगढ़ सरकार के छत्तीसगढ़ स्पोर्ट्स से रिलेटेड, आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड जो न्यूज़ में रहा है, या फिर कौन-कौन से फेस्टिवल्स जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो मनाए गए, या किसी व्यक्तित्व के बारे में जानेंगे, तो वो वीडियो भी आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला, आने वाला दो वीडियो। तो इस तरह हमारे साथ बने रहिए। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। Thank you, thank you very much. तो फिर देर किस बात की, अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट पर विजिट करें w w w dot competition community dot com. इसके अलावा इस मोबाइल कोर्स से जुड़ी और अधिक जानकारी के लिए आप हमें इन दिए गए नंबर्स पर कॉल भी कर सकते हैं। और हाँ, इसके अलावा आप एक डेट और सेव कीजिए, 22 दिसंबर 2019, इस दिन से लॉन्च होने वाला है एफटीआर यानी कि फास्ट ट्रैक रिवीजन कोर्स हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, दोस्तों तक शेयर करें और हमारे वीडियोस को लाइक करें।